तो अगर आप यहाँ पर जीयो के तरफ से आने वाले 5G नेटवर्क आएं इंडिया में लाँच होने के लिए वेट कर रहा है तो आपके लिए जो गुड निव्स है वो यहाँ पर निकल कर क्या चुकी है जो कि आज की इस वीडियो में आपके साथ में सेयर करूंगा तो दोसों वीडियो काफी यह दें इंट्रेस्टिंग होने वाली है वीडियो को लाज तक दिखते रहेगा इसके साथ में यार अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजेगा यहाँ पर बात करो 5G नेटवर्क के बारे में तो काफी समय से ये चीजें आ रही है कि जो 5G नेटवर्क है वो जल्दी हमें टेलिकॉम कंपणी को तरब से देखने के लिए मिलने बाला है और यहाँ पर जो टेलिकॉम कंपणी है उनकी तरब से ट्राल वगर स्टाट होई गया है अब दोसों यहाँ पर मैं आपको यह इनफॉर्म कर दू कि 91 मुवाइल पर एक रिपोर्ट निकल पर आई है जहाँ पर जियो के अपक्मिंग 5G नेटवर्क के लांच को लेकर के डीटेल्स आई है बिसिकली इनके प्लान वगर को लेकर के इनकी लांच डीड को लेक अब यहाँ पर दूसों यह कहा जा रहा है कि मेबि 24 जून को ही इनडिया के लिए जो जीयो है वो यहाँ पर 5G को अनाॉंस कर सकता है 5G नेटवर्क को अनाॉंस कर सकता है और यहाँ पर facultly के बारे में काफी सरी चीजे हमें यहाँ पर बताये 24 जून को और 24 जून को ही यह यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर 24 जून को ही, और उसके बाद में यहाँ पर 5G Network के भी बारे में हमें काफ़ी स्री डेटेल्स देंके लेघने के सकती है और उसके साथ में हमें जियो बुक यानि एक budget जो laptop है वो भी देखनी के लिवल सकता है जियो की तरफ से तो ये कुछ चीजे हैं जो कि यहाँ पर announce हो सकती है 24 जून को इंडिया में जियो की तरफ से और दोसों यहाँ पर 5G plan को भी लेकर के कुछ जो leaks है वो निकल रखने वाला है क्यों यहाँ पर जियो की तरफ से हमें काफी जादे affordable जो 5G plan है वो देखनी के लिवल सकते हैं यानि सस्ते में जो 5G plan है वो देखनी के लिवल सकते हैं ताकि सभी जो लोग हैं वो यहाँ पर 5G को afford कर पाएं और अगर जियो जो है वो सस्ते में 5G plan को announce कर देता है तो ऐसे में Airtel और वी यह मजबूर हो जाएंगे 5G plan को बहुत ही सस्ते में लाने के लिए क्योंकि अगर यह लोग high plan रखेंगे फिर वहीं 4G वाली बात हो जाएगी जैसे यहाँ पर ये भी कहा जादा कि जिस तरीके से 4G जो service थी जियो की उसको चलाने के लिए जियो ने यहाँ पर free में जो network है उसको provide किया था उसी तरीके से maybe इस बार भी हो सकता बिए confirm नहीं है यहाँ पर ऐसा कहा जादा कि इस बार भी ऐसा हो सकता है जो Jio है वो यहाँ पर 4 महिने या फिर 6 महिने के लिए जो 5G डेटा है वो उसको फ्री में प्रोवाइड कर सकता है ताकि जो लोग है वो यहाँ पर 5G को experience कर पाएं 5G NATO को use कर पाएं और यहाँ पर एक 5G smartphone को खरीद पाएं ताकि वो आगे चलके 5G को use कर पाएं तो पिछली बार के तरह ही जो situation है वो इस बार भी यहाँ पर हो सकती है दोस्तों अगर यहाँ पर speed की बात करें तो कहाँ जला है कि 1Gbps तक की जो आपको speed है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी 5G network के साथ में जो की बहुत जादे हो जाती है अब दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि 24 जून को जीयो के annual general meeting में क्या-क्या चीज़ें अनाउंस होती है 5G को लेकर क्या चीज़ें आती है जैसे इसके बार में कुछ भी बहुत डेटल आएगी मैं आपको अपनी आने वाले upcoming वीडियो में इंफॉर्म करता ही रहूंगा अब क्या आप यहाँ पर 5G network का इंडिया में लॉंच होने के लिए वेट कर रहे हैं जरूर से अपना opinion मुझे comment box में comment करके बता दीजेगा अब दोस्तों की दागस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक करेगा इसके साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लिजेगा